हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं Ruchi Soya के बारे में। Ruchi Soya आप लोगों को पता ही है, पतंजलि के अंडर में ये कंपनी आती है। तो इस कंपनी का यहाँ पर से क्वार्टर फोर का रिजल्ट आ चुका है। कंपनी का जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट है वो कैसा देखने को मिल रहा है, आज की इस वीडियो में यही बात करेंगे। क्वार्टर एंड क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेस पर कंपनी के परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे। Long term, short term, medium term के लिए आप लोगों को इस कंपनी के अंदर क्या करना चाहिए वो भी बताऊँगा। तो यहाँ पर से कंपनी ने dividend दिया है कि नहीं वो भी बताऊँगा, दिया है तो कितने रुपीज़ का दिया है, कब तक आप लोगों के अकाउंट में आ जाएगा, वो सारी चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में बात करने वाला है। तो ये वीडियो अंदर देखते रहना, ये कंप्लीट फुल पैकेज वीडियो रहने वाला है Ruchi Soya के ऊपर। तो ये वीडियो अंदर देखते रहे हो। सबसे पहले कंपनी का जो रिजल्ट है वो देख लेते हैं कैसा देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर Ruchi Soya, Ruchi Soya Industries Ltd इस कंपनी का नाम है। आज के दिन उनतीस तारीख को आज के दिन रिजल्ट आया है। कंपनी का जो रिजल्ट को यहाँ पर हम देखेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करना पड़ेगा। स्क्रॉल करने के बाद ये रिजल्ट आप लोगों के सामने आ चुका है। Ruchi Soya Industries Ltd इस कंपनी का यहाँ पर से रिजल्ट है। सारी की सारी जो अमाउंट्स है वो लैक्स में दी गई है, उसको हम करोड़्स में कन्वर्ट करने वाले हैं, ठीक है। करोड़्स में कन्वर्ट करेंगे, बात करेंगे। अभी हम बात करने वाले हैं स्टैंडर्ड रिजल्ट के बारे में। क्वार्टर एंड क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेस पर कंपनी के रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। सबसे पहले कंपनी की इनकम के बारे में बात कर लेते हैं। तो कंपनी का revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी की टोटल इनकम आप लोगों को देखने को मिल जाती है। ये चीज़ याद रखना, ये सारी लैक्स में चीज़ दी गई है, उसको करोड़्स में कन्वर्ट करने के लिए जो पॉइंट के आगे के दो आंकड़े हैं उसको यहाँ पर से निकाल देंगे या पॉइंट को दो आंकड़ों मतलब दो नंबर पहले लगा लगा देंगे तो आप लोगों को करोड़्स में कन्वर्ट हो जाएगा ये अमाउंट, ठीक है। तो ये करोड़्स में बात करते हैं तो इस कंपनी का यहाँ पर से four thousand eight hundred fifty nine crore rupees का कंपनी का इनकम रहा है इस क्वार्टर के अंदर, जो पिछले क्वार्टर के अंदर यहाँ पर से रहा था four thousand four hundred seventy five crore rupees का। तो कंपनी का जो रिजल्ट है यहाँ पर क्वार्टर एंड क्वार्टर इंप्रूव होते हुए देखने को मिल रहा है। पिछले साल सेम क्वार्टर से कंपेयर करें इस कंपनी का रिजल्ट तो भी आप लोगों को रिजल्ट इंप्रूव होते हुए देखने को मिल रहा है। आप लोग देख सकते हो three thousand two hundred nine crore rupees का कंपनी का इनकम रहा था, वो यहाँ पर से इंप्रूव होते हुए देखने को मिल रहा है, ठीक है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पर, ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपनी का रिजल्ट देखेंगे तो आप लोगों को देखने को मिल जाता है ऑलमोस्ट यहाँ पर से कंपनी ने thirteen thousand one hundred seventy five crore rupees का कंपनी ने इनकम किया है, जो पिछले इस साल मतलब 2020 के अंदर thirteen thousand one hundred seventy five crore rupees का इनकम किया था। और 2021 के इस साल यहाँ पर से कंपनी ने sixteen thousand three hundred eighty two crore rupees का कंपनी ने इनकम किया है, ठीक है। तो ये एक कंपनी का यहाँ पर से एक अच्छा एडवांटेज देखने को मिल रहा है। कंपनी का quarter and quarter year on year base पर कंपनी का रिजल्ट है वो इंप्रूव होते हुए देखने को मिल रहा है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी की एक्सपेंस के बारे में। कंपनी का expense cost of material consume में सबसे ज़्यादा होता है। बाकी यहाँ पर आप लोग देखोगे फाइनेंस कॉस्ट और एम्प्लॉय की फीस, डेप्रिसिएशन कॉस्ट और वो सारी चीज़ों के अंदर इनका कॉस्ट रहता है। तो यहाँ पर से सबसे ज़्यादा यहाँ पर मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है टोटल एक्सपेंस। तो टोटल एक्सपेंस की बात करें तो इस कंपनी का यहाँ पर से four thousand seventy one point sorry four thousand seventy one sorry four thousand seven hundred eleven crore rupees का कंपनी का यहाँ पर से एक्सपेंस रहा है। तो ये चीज़ याद रखना। और यहाँ पर पिछले क्वार्टर के अंदर कंपनी का एक्सपेंस की बात करें तो four thousand two hundred forty eight crore rupees का एक्सपेंस रहा था। मतलब यहाँ पर से कंपनी का जो एक्सपेंस है क्वार्टर एंड क्वार्टर बढ़ा है और पिछले साल सेम क्वार्टर से भी कंपेयर करें तो भी एक्सपेंस बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अभी आप लोगों को कंपनी का जो परफॉर्मेंस है ईयर ऑन ईयर बेस पर कैसा देखने को मिल रहा है एक्सपेंस के मामले में, तो ईयर ऑन ईयर बेस पर कंपनी का जो एक्सपेंस है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ऑलमोस्ट यहाँ पर से fifteen thousand eight hundred sixty five crore sixty eight crore rupees का एक्सपेंस हो चुका है। मतलब यहाँ पर से कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन के ऊपर कुछ ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ा होगा। इनकम भी बढ़ा है और एक्सपेंस भी बढ़ा है तो कुछ ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन के ऊपर। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के नेट प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में। कंपनी का यहाँ पर से टैक्स देने के बाद सारी चीज़ें एक्सपेंशनल आइटम और वो सारी चीज़ें देखने के बाद कंपनी के पास कितना टैक्स बचता है, आ, कितना प्रॉफिट बचता है वो देख लेते हैं। तो कंपनी का यहाँ पर से आप लोग देख सकते हो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, मतलब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या आप लोग बोल सकते हो नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट की बात करें इस कंपनी का यहाँ पर से three hundred three hundred fourteen crore rupees का कंपनी का यहाँ पर से नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, जो पिछले क्वार्टर के अंदर रहा था two hundred twenty seven crore rupees का, और उससे पिछले क्वार्टर में तो कंपनी ने यहाँ पर से माइनस में रिटर्न दिए थे। मतलब यहाँ पर से मतलब 2020 के अंदर तो कंपनी के अंदर माइनस में रिटर्न थे। अभी यहाँ पर कंपनी पतंजलि के अंडर में आई है, उसके बाद इसके अंदर इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है। अभी हम बात कर रहे थे कंपनी का performance year on year base पर, तो ईयर ऑन ईयर बेस पर कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो डाउन होते हुए देखने को मिल रहा है प्रॉफिट के मामले में। तो यहाँ पर आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ, कंपनी ने यहाँ पर से 2021 की 2020 की बात करें तो seven thousand six hundred seventy two crore rupees का कंपनी ने प्रॉफिट किया था। जो यहाँ पर हम देखेंगे ये जो एक्सपेंशनल आइटम की वजह से ये प्रॉफिट यहाँ पर बढ़ा है, वरना तो इतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं था, ठीक है। एक्सपेंशनल आइटम ऐड की गई थी, इसी की वजह से प्रॉफिट यहाँ पर ज़्यादा नज़र आ रहा है। तो ये चीज़ याद रखना आप लोगों को, मतलब ऐसा नहीं सोचना है कि कंपनी ने बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। कंपनी का जो परफॉर्मेंस था नॉर्मली था, इतना ज़्यादा भी अच्छा नहीं था, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का इस साल 2021 के अंदर कैसा परफॉर्मेंस रहा है। तो 2021 के अंदर सिक्स हंड्रेड एटी करोड़ रुपीज़ का कंपनी का परफॉर्मेंस रहा है। कंपनी का आप लोग एक्चुअल अमाउंट देखोगे ना तो कंपनी ने यहाँ पर से प्रॉफिट में बढ़ोतरी की है। 2021 की यहाँ पर एक्सपेंशनल आइटम नहीं ऐड करता है तो 2021 को 2000, 2020 को 2021 के कंपेयर करता है तो डायरेक्टली इक्कीस हज़ार करोड़ से डायरेक्ट यहाँ सॉरी दो हज़ार सॉरी दो सौ एक करोड़ 210 करोड़ से डायरेक्टली इस कंपनी का जो रिजल्ट है 514 करोड़ पर आ चुका है। तो ये एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। कंपनी का यहाँ पर से अर्निंग पर शेयर की बात कर लेते हैं। Earning per share ten point six three का देखने को मिल रहा है इस क्वार्टर के अंदर, जो पिछले क्वार्टर के अंदर सेवन पॉइंट सिक्सटी नाइन था और उससे पिछले क्वार्टर के अंदर माइनस में था माइनस फोर पॉइंट सिक्स नाइन, ठीक है। अभी ईयर ऑन ईयर बेस पर कंपनी का यहाँ पर ये चीज़ याद रखना, ईयर ऑन ईयर बेस पर हम कंपेयर नहीं कर सकते, इसको यहाँ पर साइड में रखते थे। इस साल यहाँ पर कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर है ट्वेंटी थ्री पॉइंट ज़ीरो टू का रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का रेवेन्यू सेगमेंट। इनका जो मेन बिजनेस है वो ऑयल सेगमेंट से ही आता है। ये कंपनी ऑयल बनाती है, जो हम खाने वाला ऑयल होता है ना वो ये बनाती है, ठीक है, फूड ऑयल। तो ये चीज़ याद रखना, कंपनी का सारे के सारे सीड एक्सट्रैक्शन और वो सारी चीज़ों से इनका मतलब सारा रेवेन्यू आप लोग देख सकते हो। विंड टर्बाइन पावर जनरेशन से इनका रेवेन्यू आता है, फूड प्रोडक्ट से आता है, सीड एक्सट्रैक्शन से आता है, इससे भी आता है और ऑयल से ऑयल से भी आता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों से इनका रेवेन्यू आ जाता है। कंपनी के एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर से लाइबिलिटीज़ में लोन की बात करें नॉन करंट एसेट्स के ऊपर, तो यहाँ पर आप लोगों को थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड सॉरी यहाँ पर से अगेन करोड़ में ही बात करते हैं तो थर्टी फोर करोड़ रुपीज़ का कंपनी का यहाँ पर से लोन देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर जो लोन है वो उसको थोड़ा बहुत घटाया गया है quarter year on year basis पर, आप लोग देख सकते हो। और नॉन करंट एसेट्स की बात करें, करंट एसेट्स के ऊपर लोन, तो यहाँ पर आप लोगों को अगेन अच्छी खासी लोन देखने को मिल रही है, आप लोग देख सकते हो। इलेव वन करोड़ रुपीज़ के आसपास की इस कंपनी के अंदर लोन देखने को मिल रही है ईयर ऑन ईयर बेस पर करंट एसेट्स के अंदर, ठीक है। अभी बात कर लेते हैं बोरोइंग के बारे में, तो non current non current liabilities के ऊपर बोरोइंग की बात की जाए तो कंपनी के ऊपर two thousand eight hundred seventy nine crore rupees का बोरोइंग है, जो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कंटिन्यू होते हुए देखने को मिल रहा है 2020 को कंपेयर करें 2021 से तो भी, ठीक है। और यहाँ पर बोरोइंग की बात की जाए करंट लाइबिलिटीज़ के ऊपर, तो यहाँ पर 610 करोड़ रुपीज़ की बोरोइंग देखने को मिल रही है करंट लाइबिलिटीज़ के ऊपर भी, ठीक है। ओवरऑल कंपनी का जो रिजल्ट है वो अच्छा देखने को मिल रहा है, आप लोग ऐसा बोल सकते हो। पर इस कंपनी के अंदर क्यों इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, एक तो कंपनी के ऊपर बोरोइंग बहुत ज़्यादा है, लोन बहुत ज़्यादा है, मतलब बोरोइंग बहुत ज़्यादा लेकर रखा हुआ है, जिससे इनको इंटरेस्ट ज़्यादा पे करना पड़ेगा। और उसके साथ साथ इसका यहाँ पर से दूसरा कारण है जिसके अंदर मतलब इसके अंदर इन्वेस्ट नहीं करने का दूसरा कारण आप लोगों को बता देता हूँ। इस कंपनी के शेयर होल्डर्स के पास सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा का होल्डिंग है, सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा का होल्डिंग है। और सेबी का रूल क्या है, सेबी का ऐसा रूल है आ, कि जो कोई भी कंपनी तीन साल पुरानी हो जाती है आ, उसके शेयर होल्डर्स को यहाँ पर से सेवेंटी फाइव और उससे कम सेवेंटी सेवेंटी फाइव या उससे कम का यहाँ पर से शेयर होल्डिंग रखना पड़ेगा। तो इसी की वजह से इस कंपनी के अंदर आप लोगों को ओ एफ़ एस आने के चांसेस है। और ओ एफ़ एस आप लोगों को पता ही offer for sale normally discount के ऊपर आ सकते आते हैं। तो इसका भी डिस्काउंट पर आता है ओ एफ़ एस तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। वैसे भी इस कंपनी का जो पी है अर्निंग पर पी है आ, तो वो बहुत ज़्यादा हाई है ठीक है। तो इसी की वजह से मैं बोल रहा हूँ। इस कंपनी के मतलब इस कंपनी से क्यों दूर रहना चाहिए वो भी आप लोगों को बता देता हूँ। ये कंपनी अभी अपर सर्किट में चल रही है। आप लोगों को इसके शेयर्स बेच देने हैं तो बेच देना, क्योंकि जैसे ऑर्चिड फार्मा में हुआ था ना, ऑर्चिड फार्मा में क्या हुआ था नहीं पता है, तो आप लोगों को मेरे को कमेंट सेक्शन बता देना, आप लोगों को वीडियो बना कर दे दूँगा। वहाँ पर ऑर्चिड फार्मा में क्या हुआ, जो शेयर है उसको यहाँ पर बहुत ज़्यादा ऊपर ले गया। आ, मैं दिखाई देता हूँ यहाँ पर से आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ, थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा पर आप लोगों को बताना ज़रूरी है। Orchid pharma, Orchid pharma, sorry Orchid नहीं, आर्चिड चीड फार्मा फार्मा, ठीक है। आर्चिड फार्मा की बात करें तो इस कंपनी के अंदर यहाँ पर आप लोगों को लोअर सर्किट देखने को मिल रही है, आप लोग देख सकते हो। पिछले यहाँ पर वन मंथ की बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने बत्तीस परसेंट नेगेटिव में रिटर्न दे दी है। कंपनी के अंदर लगातार लोअर सर्किट जारी रहेगी तीन सौ चार सौ रुपये तक। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, इसके अंदर ऑफर फॉर सेल आया है। कंपनी का यहाँ पर से शेयर का प्राइस कितना चल रहा था, तेरह सौ रुपये के आसपास चल रहा था, और इसके अंदर offer for sale O F S कितने रुपये पर आया है, यहाँ पर से तीन सौ पचास रुपये के आजू बाजू में आया है, ठीक है। पर मतलब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो seventy two seventy five percent का डिस्काउंट के ऊपर ओ एफ एस आया। तो इसी की वजह से ये डिस्काउंट पर ओ एफ एस आ जाता है Ruchi Soya का। तो आप लोगों को इतने हायर लेवल पर आप लोगों ने बाय करके रखा हुआ होगा, होगा इस शेयर को इतने हायर लेवल पर, तो आप लोगों को दिक्कतें हो सकती है, ठीक है। बाकी तो यार आपकी मर्ज़ी है। आ, वीडियो पसंद है तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। और ये तेज़ी जारी है तब तक आप लोग मतलब इस तेज़ी के अंदर अपर सर्किट के अंदर आप लोग इससे कंपनी के शेयर को बेचना है तो बेच देना, ठीक है। मेरी तो यही राय रहेगी। आने वाले समय में ये शेयर तेरह सौ को भी क्रॉस कर देगा, ये चीज़ याद रखना। पर ये चीज़ याद रखना ओ एफ एस का भी यहाँ पर डर बहुत ज़्यादा रहेगा, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद है तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.